Rhinoscleroma ये एक क्रोनिक ग्रेनुलोमेटस डिसीज है जो कि ग्राम नेगेटिव बेसिलस से होती है। उसका नाम है klebsiella rhinoscleromatis, जिसे फ्रिज बेसिलस भी कहा जाता है। ये जो rhinoscleroma होती है इसकी क्या पैथोलॉजी होती है? ये जो डिसीज होती है ये नोज से स्टार्ट होती है और अफेक्ट करती है नीचे तक, मतलब वो एक्सटेंड करेगी नेजोफेरिंग्स में, ओरोफेरिंग्स में, लेरिंग्स में और मोस्टली लेरिंग्स में किसको? सबग्लोटिक रीजन को। उसके अलावा ट्रेकिया या फिर ब्रोंकाई को ये इन्वॉल्व करती है। मोड ऑफ इन्फेक्शन कैसे ये rhinoscleroma होता है ये अननोन है। ये दोनों सेक्स को इक्वली अफेक्ट करती है और एनी एज को अफेक्ट कर सकती है। rhinoscleroma जो क्रोनिक ग्रेनुलोमेटस डिसीज है इसकी तीन स्टेज होती है। पहली एट्रोफिक स्टेज जो कि बिल्कुल रिजेंबल करती है एट्रोफिक राइनाइटिस की तरह, मतलब इसमें भी फाउल स्मेलिंग रहेगी, इसमें भी क्रस्ट रहेंगे, इसमें भी प्लूरेंट नेसल डिस्चार्ज रहेगा और क्रस्टिंग रहेगी। दूसरी, चूंकि ये ग्रेनुलोमेटस डिसीज है तो यहाँ ग्रेनुलोमेटस स्टेज में हमें ग्रेनुलोमेटस नोड्यूल मिलते हैं। कहाँ मिलते हैं? नेजल म्यूकोसा पे मिलते हैं। और ये नोड्यूल होते कहाँ हैं? ये सब डर्मल इन्फिल्ट्रेशन होता है। सब डर्मल इन्फिल्ट्रेशन कहाँ मिलता है? Lower part of external nose और अपर लिप, अपर लिप में ये सब, सब डर्मल नोड्यूल का इन्फिल्ट्रेशन होता है। और कैसी फीलिंग आती है? बूडी फील आती है। और जो नोड्यूल होते हैं वह पेनलेस होते हैं और नॉन अल्सरेटिव होते हैं। तो हमें कैसी फीलिंग आती है? वुडी फीलिंग आती है। आगे सीकाट्राइकियल स्टेज, तो ये सीकाट्राइकियल क्या बता रही है? स्कारिंग बता रही है। तो स्कारिंग की वजह से, मतलब कि इसमें जब हील होती है तो स्टेनोसिस हो जाती है नेयर्स की स्कारिंग की वजह से। क्यों? क्योंकि इसमें स्कारिंग होती है तो स्टेनोसिस होती है नेयर की, डिस्टोर्शन मिलता है अपर लिप का, साथ ही साथ नोज के अंदर ही अधेसन बन जाते हैं, नेजोफेरिंग्स ओरोफेरिंग्स में अधेसन बन जाते हैं स्टेनोसिस की वजह से, सिकाट्राइजेशन की वजह से। और मेनली यदि सबग्लोटिक स्टेनोसिस भी हो सकती है जिससे रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस हो सकता है। तो पहली स्टेज थी एट्रोफिक, दूसरी स्टेज थी ग्रेनुलोमेटस स्टेज, तीसरी है सीकाट्राइकियल स्टेज। इसकी डायग्नोसिस मेनली हम बायोप्सी से बनाते हैं और बायोप्सी में अलग-अलग सेल अपने को मिलेगी, जैसे प्लाज्मा सेल, लिम्फोसाइट, इओसिनोफिल। लेकिन कैरेक्टरिस्टिक क्या है? कैरेक्टरिस्टिक मुखलिस सेल होती है और रसल बॉडी मिलती है। मुखलिस सेल एक मैक्रोफेज होती है जिसके अंदर आ, क्या होता है, ये मैक्रोफेज होती है, लार्ज फोमी सेल होती है जिसका सेंटर में न्यूक्लियस होता है और वैक्यूल होता है। वैक्यूल के अंदर कौन है? वैक्यूल के अंदर पाया जाता है कॉजेटिव बेसिलाई। कौन सा बेसिलाई? Klebsiella rhinoscleromatis. उसके अलावा रसल बॉडी मिलती है। रसल बॉडी क्या होती है? इओसिनोफिलिक इंक्लूजन बॉडी होती है। ये और कुछ नहीं, प्लाज्मा सेल द्वारा जो सिक्रीट की गई एंटीबॉडी है वो ही होती है। आगे इसके ट्रीटमेंट के लिए हम स्ट्रेप्टोमाइसिन वन ग्राम पर डे और टेट्रासाइक्लिन टू ग्राम पर डे दिया जाता है, या दोनों को साथ में। कब तक? मिनिमम फोर से सिक्स वीक तक दिया जाता है। और हमें ट्रीटमेंट तभी इसको स्टॉप करना है जब टू कॉन्सेक्यूटिव कल्चर क्या हो, बायोप्सी द्वारा नेगेटिव हो, तब हमें ट्रीटमेंट बंद करना है। हम स्टेरॉइड यूज़ कर सकते हैं ताकि जो स्कारिंग हुई थी, जो फाइब्रोसिस हो रही थी, उसको ये रिड्यूस करेगा। आगे सर्जिकल ट्रीटमेंट की ज़रूरत तब है जब एयरवे ऑब्स्ट्रक्शन है या एयरवे को स्टेब्लिश करना है या नेजल डिफॉर्मिटी हो गई है उसे करेक्ट करना है। तो हम डायग्राम से देख सकते हैं rhinoscleroma ऑफ नोज, ये अपने को दिख रहा है, नोड्यूल दिख रहे हैं अपने को। तो और ये हमने कंप्लीट करा rhinoscleroma. Thank you.